किड किचन में पेश है यमी यमी बर्गर। आप बर्गर बच्चों को घर में भी खिला सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे। सबसे पहले मैंने इसमें बॉइल्ड आलू ले लिए हैं। मैंने तीन आलू यहाँ लिए हैं, आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार और ले सकते हैं। और यहाँ पर मैं इसको अच्छे से ग्रेट कर रही हूँ। आलू में बिल्कुल लम्स नहीं होने चाहिए, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनना चाहिए, इसलिए मैंने इसको अच्छे से ग्रेट कर लिया है। और अब हम इसको पैन में सौते करेंगे। तो ये देखिए, जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं, दो से तीन स्पून मैंने वो डाला है। साथ में मैंने गार्लिक यूज़ किया है यहाँ पे। अगर आप गार्लिक नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन लहसुन से कई बार बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसमें चॉप्ड मैंने अनियन डाली हुई है। अनियन को हमें ज़्यादा यहाँ पर ब्राउन नहीं करना है, बस हल्की सी गुलाबी हम इसको रखेंगे और इसको बीच-बीच में आप चलाते रहेंगे। तो ये देखिए, प्याज हमारी बढ़िया गुलाबी हो गई है। और देखिए, इसी तरीके से मैंने इसको चला के वापस से छोड़ दिया है थोड़ा और गुलाबी होने के लिए, ताकि इसमें कच्चापन ना आए। और अब मैं यहाँ पर इसमें ऐड कर रही हूँ मटर। मैं यहाँ सफल की मटर यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने इसको सिर्फ गर्म पानी में ही भिगो के यूज़ कर लिया है। अगर आप सीजनल मटर ले रहे हैं तो आपको इसको डालने के बाद इसको ढाकना पड़ेगा, क्योंकि वो अच्छे से गल जाए। यहाँ मैंने सफल की मटर ली हुई है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है इसमें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पटैटोज़, जो हमने अच्छे से ग्रेट कर लिए थे। और इसको सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे ताकि हमारे आलू अच्छे से सिक जाएं। बहुत झटपट बन के तैयार हो जाती है। मार्केट से सिर्फ आपको बन ख़रीदना होता है। ये देखिए, इस तरीके से हम इसको पूरे पैन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मसाले। मैंने यहाँ पर सेम स्पून से, स्मॉल स्पून से धनिया पाउडर, चाट मसाला, देगी मिर्च और गरम मसाला यूज़ किया है। ये देखिए, चारों चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैंने इसको आलू का जो हमारा मसाला था उसमें डाल दिया है। और ये देखिए, अब हम इसको भी अच्छे से सेक लेंगे ताकि मसाले अच्छे से भुन जाएं। अब आप इसमें नमक लीजिए स्वाद अनुसार, लेकिन यहाँ पर आपको मैं बताऊंगी कि नमक आप हल्का सा ज़्यादा रखें, क्योंकि जो इसमें अब हम सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालने वाले हैं जो पैटी में बहुत ज़रूरी होता है बर्गर पैटी में, वो मैं आपको बताऊंगी। तो उसके लिए हम नमक पहले से ही थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करेंगे। और बंस में भी बहुत ज़्यादा नमक नहीं होता है, तो वो जो टिक्की होती है उसमें प्रॉपर नमक का, मसालों का बढ़िया फ्लेवर आना चाहिए।
इसलिए आप मसाले और नमक बिल्कुल सही रखें। और अब मैंने यहाँ पर लिए हैं सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो मैं आपको बता रही थी, वो है पोहा। पोहे को मैंने थोड़ा सा भिगा लिया था, धोने के बाद मैंने इसको थोड़ी देर सोख करके रख दिया था पानी में। और ये देखिए अब मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। इससे हमारी जो बर्गर पैटी है वो बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी भी बनती है, उसमें बाइंडिंग भी अच्छी आती है जब आप उसको कढ़ाई में फ्राई करते हैं तेल में, तो इसलिए हमने उसको यहाँ यूज़ किया है। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर मैंने यहाँ पर लिया है थ्री टू फोर स्पून। आप चाहें तो मैदा भी ले सकते हैं, क्योंकि हम पैटी को पहले इसमें अच्छे से डिप करते हैं इस बैटर में और उसके बाद हम इसमें क्रिस्पीनेस के लिए कॉर्नफ्लेक्स लगाएंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर जो है बैटर लिया हुआ है, उसको अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ ताकि इसमें लम्स ना पड़े। तो आप यहाँ मैदा, कॉर्नफ्लोर दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पर आपको जैसा बताया था वैसे मैंने कॉर्नफ्लेक्स को भी अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इससे जो है ना बिल्कुल मार्केट जैसा क्रिस्पी टेस्ट आता है। ये देखिए जो पैटी है वो हमारी बढ़िया क्रिस्पी बनेगी। और आप अपने अकॉर्डिंग इसको ले सकते हैं, बन का साइज़ जैसा भी हो उसे उसके अकॉर्डिंग आप इसको ले सकते हैं। ये देखिए टिक्की को हम साइड से इस तरीके से बिल्कुल एक सा कर लेंगे ताकि वो कढ़ाई में जाने के बाद एकदम अलग ना हो। और अब सबसे पहले हम इसको इस बैटर में डिप करेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने बैटर में डिप किया है। और अब मैं इसको ये कॉर्नफ्लेक्स का जो हमारा पाउडर है इसमें डिप कर रही हूँ। और आप दूसरे हाथ से इसको अच्छे से इसमें रैप कर दीजिए ताकि ये अच्छे से पूरी टिक्की जो है इसमें अच्छे से रैप हो जाए। और अब यहाँ मैंने तेल लिया हुआ है, जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं उसमें आप इसको फ्राई कर लीजिए। और पैटी को आप बिल्कुल भी अभी टच ना करें। ये देखिए इस तरीके से मैंने सिर्फ कढ़ाई को ही हिलाया था ताकि उसका जो कोटिंग है वो बिल्कुल निकले नहीं। और वैसे भी हमने इसमें पोहा डाला हुआ है तो इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है, क्रिस्पी भी लगता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये वैसे भी पैटी बहुत अच्छी है आ, खाने में, अगर आप बिना बर्गर के भी आप इसको यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छी लगेगी ये। ये देखिए कितनी ब्राउन हो गई है। और आप इसको मीडियम फ्लेम पे ही सेकें क्योंकि ऊपर से जो कॉर्नफ्लेक्स हैं वो जल्दी सिक जाते हैं, इसलिए आप इसको जब मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे तो अंदर तक जो टिक्की है वो अच्छे से सिक जाएगी। ये देखिए इस तरीके से हमारी पैटी जो है वो बढ़िया तैयार हो गई है, कितनी क्रंची और क्रिस्पी दिख रही है। इस तरीके से आप सारी पैटी अपनी तैयार कर लें।
और अब हम इसको टिश्यू के ऊपर रखेंगे ताकि जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ। और अब यहाँ पर तवे पर मैं पहले बंस को अच्छे से सेक रही हूँ। अभी मैं इसको पूरा जो हमारा बर्गर बन आता है ना, उसको पूरा सेक रही हूँ। आप चाहें तो बटर में, घी में, जिसमें भी चाहें आप इसको अच्छे से सेक सकते हैं। वैसे ये ऑलरेडी बेक्ड होते हैं, लेकिन फिर भी हमको ऐसा लगता है कि हम इसको एक बार फिर से अच्छे से सेकें ताकि अच्छे से क्रिस्पी रहे और कच्चापन बिल्कुल ना रहे। तो पहले मैंने इसको इसी तरीके से सेका है और इसके बाद मैं इसको पीसेस बीच में से हम इसको पीस कट करेंगे और फिर मैं इसको दोबारा से सेक लूँगी ताकि जो है ज़्यादा नुकसान ना करे। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको सेक ली, काट लिया है। और आप जब भी बन को या ब्रेड को काटें तो आप इसको जो नाइफ़ होता है उसको एक बार गैस पे गरम करके फिर कट करें तो आपको इजीली कट हो जाती है ये। ये देखिए इसको हम दोबारा से सेक रहे हैं तो अंदर से जो हमारा वाइट पार्ट होता है वो भी बढ़िया क्रिस्पी हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से आप इसको हल्का सा सेक लें। आप इसको दबाएँ ना, नहीं तो वो बर्गर जो है वो मज़ा नहीं आएगा बच्चों को खाने में। ये देखिए इस तरीके से बढ़िया सिक गए हैं ये। और अब हमारा फाइनल प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। से उससे पहले मैं आपको बताऊंगी कि इसका जो हमें स्प्रेड किस तरह तैयार करना है। तो इसमें मैंने मेयोनीज़ और टमाटो सॉस लिया है, जिसे थ्री इस टू टू के रेशियो में रखा है। लाइक थ्री स्पून मैंने यहाँ पर मेयोनीज़ लिया है तो टू स्पून मैंने यहाँ पर टमाटो सॉस लिया है। ये बिल्कुल मार्केट जैसा ही कलर आ जाता है इसका। और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। देखिए दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। इसको हम अंदर भी स्प्रेड करेंगे और आप इसे एज ए डिप भी खा सकते हैं। और अब यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा कलर ऐड किया है ताकि बिल्कुल मार्केट जैसा लुक आए। ये देखिए बन हमारे बिल्कुल रेडी हो गए हैं और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से असेंबल करेंगे। तो ये देखिए बन के अंदर सबसे पहले मैंने स्प्रेड डाला हुआ है। स्प्रेड आप अच्छे से लगा दें ताकि ये बढ़िया लगे खाने में, एकदम चीज़ी। मेयोनीज़ इसमें काफ़ी सारा है। और अब इस पर टमाटो, अनियन के रिंग्स, पतले पतले आप अनियन रिंग्स डाल सकते हैं। और अब दूसरे वाले बन पे भी मैं इसी तरीके से चीज़ स्प्रेड कर लूँगी। ये देखिए इस तरीके से मैंने जो स्प्रेड बनाया वो डाल दिया है और टिक्की लगा दी है। और जब तक बर्गर में बढ़िया सा चीज़ नहीं होता तब तक मज़ा नहीं आता, तो इसलिए मैं इसमें यहाँ पर चीज़ स्लाइस कराई हूँ, तो चीज़ स्लाइस भी डालूँगी।
ये देखिए, अब जो है बर्गर हमारा बिल्कुल मार्केट की तरह चीज़ी बर्गर्स बन के रेडी हो गया है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा ही लग रहा है और खाने में भी उतना ही यमी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।